इसी युद्ध के हालात खत्म नहीं हुए हैं इससे पहले कि बन्यामिन नतन्याहू कोई बड़ा फैसला ले वो तीन बहुत ही गंभीर क्राइसिस से घिर चुके हैं अब इसराइल की सेना को डर है कि कहीं इस हालात का फैदा इरान ना उठा ले देखे रेपोर्ट 24 घंटों के अंदर इसराइल और इरान की टक्कर में तीन बड़ी घटनाओं ने बैनमिन नेतन्याहू को पूरी तरह हिला कर रख दिया है नेतन्याहू को शौक नमबर वन अमेरिका ने इसराइली सेना की एक स्पेशल यूनिट पर प्रतिबंध लगाने की तयारी कर ली है नेतन्याहू को शौक नमबर टू इसराइल की मिलिटरी इंटेलिजेंस के चीफ ने पद से इस्तीफा दे दिया है नेतन्याहू को शौक नमबर तीन इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई ने कहा है कि इरान की मिसाइल पावर देखकर इसराइल खौफ में डूब चुका है इस वक्त इरान के इसराइल पर हमले और घाजा पर इसराइल की लगातार बंबारी के बीच नेतन्याहू की बहुत ही खतरनाग पोर्स इंटरनाशनल हेडलाइन बन चुकी है पश्यमी मीडिया देखिए उनके अखबार देखिए इसराइल की नेदजा येहूदा बैटैलियन पर बाइडन प्रतिबंध लगाने जा रहे हैं इस बैटैलियन पर आरोप है कि उसने फिलस्तीनियों पर खुब जुल्म ढहाए है देखा जाए तो अमेरिका से आ रही ये खबरें बता रही है कि बहुत बड़े विबाद में घिर चुकी है इसराइल की नेदजा येहूदा बटैलियन इस बटैलियन पर वेस्ट बैंक में मानवा धिकार उललंगन का इल्जाम है 1999 में बनाई गई बटैलियन में सिर्फ पुरुष सैनिक है और वो भी अती रूडिवादी पुरुषों को इसमें लिया जाता है नेदजा येहूदा बटैलियन पर लगे इल्जाम 7 अक्टूबर 2030 से पहले के हैं लेकिन वेस्ट बैंक का दूसरा सच ये है कि 7 अक्टूबर के बाद से वहाँ 460 से ज्यादा लोगों की इसरेल की सैन्ने कार्रिवाई में मौत हो चुकी है इसरेल की नेदजा येहूदा बटैलियन पर प्रतिबंद लगाने का मतलब है कि इसे अमेरिका से कोई सैन्ने मदद नहीं मिलेगी इसलिए यही है बेनेमिन नेतन याहूद को शौक नमबर पन नेदजा येहूदा बटैलियन पर पाबंदी का मतलब इसरेल की सेना पर काला धबबा नेतन याहू पहले ही अपने घर में लगातार प्रदर्शनों से जूज रहे है और अब उन्होंने अमेरिका की तरफ से आ रही इस रिपोर्ट को नाग का सवाल बना लिया है बाइडन का आकरामक रवया देखकर नेतन याहू को बहुत गुस्सा आया है अब नेतन याहू की तरफ से रियाक्शन ऐसा हया है कि साफ लग्राय की अज्रेईल अब ईड से ईड बजदेगा उसकिरा मेजो आएगा, तबाक कर दिया चाहिए अब देखकर नेतन याइडन जैनमीन नेतन याहू को शौक नमबर टू इस्रेली सेना के इंटेलिजन्स शीफ एहरान हलीवा ने इस्तीफा दे दिया है साथ अक्टूबर दो हजार तेईस को हमास ने इस्रेल पर हमला किया पूरी दुनिया ने इस्रेली टैंकों को जलते हुए देखा एक हजार से जादा इस्रेली नागरिकों और सैनिकों की मौत होई इसी के बाद से इस्रेल में अंदरूनी को हराम मचा था इस हमले के बाद इस्रेली मिलिटर इंटेलिजन्स के प्रमुक मेजर जनरल एहरान हलीवा बहुत दबाव में थे और अब उन्होंने अपने ओहदे को छोड़ने का फैसला किया ये ऐसा वक्त है जब नेतनियाहू के सामने बहुत से फ्रंट खुले हुए हैं और उनके कमांडर भी बहुत ज़्यादा पेशर में है गाजा पर रोजाना नौन स्टॉप बंबारी के बावजूद इसरेल अब तक हमास को खत्म कर पाने में नाकाम साबित हुआ है गाजा में 34,000 से जादा लोगों की जान जा चुकी है लेकिन नेतनियाहू अब भी खाली हां थे दोजार चौबीस में अपरेल का महीना इसरेल के लिए ही नहीं इसरेल के प्राइम मिनिस्टर बेनमीन नेतनियाहू के लिए भी बहुत बड़ा शौक लेकर आया है अमेरिका इसरेल की मदद करने की बजाए उसकी सेना पर पाबंदी लगा रहा है इसरेल की पब्लिक नेतनियाहू के खिलाब सडकों पर उतर चुकी है और इन सबके बीच इरान से बड़े युद्ध का खत्रा अब तक टला नहीं है तेहरान में इरान के सरोच नेता अली खामनेई ने मिलिटरी कमांडर्स की एक मीटिंग बलाई इसे इरान की पावर स्टेटमेंट कहा जा रहा है क्योंकि खामनेई ने इस मीटिंग में ऐसी बात कह दी हैं जिसे लेकर इसरेल के जवाबी हमले वाले दावों पर सवाल और तेज हो गए हैं इसरेल का दावा है कि उसने इरान के हमलों को नाकाम कर दिया था क्योंकि तीन सौ से ज़ादा ड्रोन और मिसाइलों से अटाक हुआ और अन्ठानबे पॉसंट हमलों को आस्मान में ही रोग दिया गया जबकि इसरेल से आई तस्वीरों से साफ है कि 13 अपरेल की रात इरान की कुछ मिसाइल इसरेल के सुपर सीक्रेट नेवातिन एयर बेस पर गिरी थी इन मिसाइलों के साथ बड़े बम नेतन्याहू के साथ इसरेल की साख पर गिर रहे हैं नेतन्याहू के कमांडर स्तीफा दे रहे हैं। नेतन्याहू से इस्रेल की पब्लिक पूछ रही है कि घाजा में बंधक बनाये हुए लोग कब आजाद होंगे। इस्रेल से लगातार पूछा जा रहा है कि इरान को कहा मारा, कैसे मारा, किसे मारा, कितनों को मारा, सबूत कहा ह चले खबरों में आगे बढ़ते बताते चले कि इरान के रास्ट्रपती के पाकिस्तान पहुशने से पहले ही पाकिस्तानी संसद में एक शर्मिसार करने वाली घटना हुई है चोरों ने पाकिस्तान की संसद से संसदों के चपल जूतों को गायप कर दिया बड़ी खबर ये भी है कि एरान के राज्ट्रपती के दौरे को देखते वे पाकिस्तान में विखारियों को लेकर एक बहुत खतरनाक ओर्डर जारी किया गया है देखे रिपोर्ट इरान के राज्ट्रपती इब्राहीम रईसी के पाकिस्तान दौरे के ठीक पहले पाकिस्तानी संसद परिसर में इस्थित मस्यद से 20 जोडी जूते चपलों पर डगाती पड़ गई ये डगाती दिन दहाडे हुई सुरक्षा कर्मियों की मौजूदगी में हुई लेकिन इसे देख कोई नहीं पाया और जब खबर मीडिया के सामने आए तो सुरक्षा कर्मियों को कुछ सूज नहीं रहा था कि वो जवाब क्या दें इसलिए वो अपना सिर्ख खुजलाने लगे पार्लिमंट हाउस की मजजद से नमाजीयों के जूते चोरी करने वाला कौन था स्पीकर कौमी असमली सरदार आयास सादिक ने तहकिकात का हुकम दे दिया मतलब अगर आप पाकिस्तान में हैं तो खुद की जान सहित अपने सामान के भी सुरक्षा की जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ आप ही की है पूरी खबर आपको आके बताएंगे लेकिन उससे पहले देखिए इरान के राजश्रुपती जब पाकिस्तान पहुँचे तो क्या हुआ इब्राहिम रईसी के पाकिस्तान दौरे की तारीख जैसे ही फिक्स होई शाबाज और मुनीर की मानों बाच्षे खिल गई उन्हें खुद पर यकीन नहीं हो रहा था कि विदेशी मुल्क का इतना बड़ा महमान उनके खस्ताहाल मुल्क का दौरा भी कर सकता है लेकिन खबर सच थी इसलिए तौरंत ही शाबाज शरीफ ने अपना पुराना कटोरा निकाला उसकी साफ सफाई की और शाबाज ने कटोरा हाथ में उठा लिया यानि शाबाज ने इरानी राश्च्वपती के पाकिस्तान पहुंचने से पहले ही भीक लेने की पूरी तयारी कर ली तो जनाब शाबाज और मुनीर ने कटोरा लेकर भीक मांगने की पूरी रेहरसल कर ली थी वसे पुरानी कहावत भी है कि भीक मांगने के लिए भी वेश धारन करना पड़ता है सो पाकिस्तान ने वही किया इरानी राश्ट्रपती का जहाज जैसे ही पाकिस्तान में लेंड हुआ उनका ग्रैंड वेलकम हुआ एरपोर्ट पर रेड कार्पिट वेलकम दिया गया बात सिर्फ यहीं खत्व नहीं होती पार्ट मीडिया की खबरों के मताविक इब्राहिम रैसी के वेलकम में पाकिस्तान इस कदर बेच गया कि उनका कराची दोरे का कारिक्रम बना तो पूरे कराची शहर को ही बंद कर दिया गया शहवाज की सरकार और मुनीर की आर्मी ने इसकी कोई वजह नहीं बताई लेकिन मीडिया के सूत्र बताते हैं कि यह फैसला कराची के भिखारियों की वजह से लिया गया ताकि इब्राहिम के सामने मुल्क की साफ सुत्री इमेज को पेश किया जा सके एक आंक्डे के मुताबिर पाकिस्तान में भीक मांगना कोई शर्म की बात नहीं रही बलकि बाकायदा ये अब एक प्रोफेशन बन गया है खेर इसकी बात आगे करेंगे अभी बात इरान की अब पैसे की कमी से सालों से लटकी हुई है अब पाकिस्तानी कटोरी की कहानी आगे सुनिये पूरी दुनिया जानती है कि पाकिस्तान हर रोज आहस्ता आहस्ता रसातल में घुस्ता जा रहा है मुल्क में रोटी बनाने के लिए आटा नहीं है और ऐसे में अगर ये पाइपलाइन का प्रोजेक्ट शुरू नहीं हुआ तो पाकिस्तान पर डेड़ लाख करोड रोपे का जुर्माना लग सकता है अब जिस मुल्क में डाल तो छोड़िये आटा भी नहीं है वो कहां से लाता डेड़ लाख करोड रोपे इरान से इस दील को लेकर अमेरिका की नाराज़गी से बचने के लिए मार्च 2023 में पाकिस्तान ने एक डेलिगेशन वाशिंग्टन भीजा था इसका मकसद अमेरिका से प्रोजेक्ट आगे बढ़ाने के लिए छूट मांगना था ताकि वो इरान के चलते उन पर कोई पाबंदी ना लगा दे हलाकि अमेरिका ने अभी तक इस पर कोई फैसला नहीं दिया लेकिन पिछले साल पाकिस्तान के कार्यवाहक प्रधानमंत्री अनवारोल हक काकड की अंतरिम सरकार ने प्रोजेक्ट के एक हिस्से को मनजूरी दे दी इसी वज़े से पाकिस्तान 80 किलोमेटर लंबी गैस पाइप लाइन बिचाना चाहता है लेकिन अमेरिका के दबाओं की वज़े से उसे लगातार जुकना पड़ रहा है पाकिस्तान की हालत को समझने के लिए इस खबर पर भी गौर कीजिए पाकिस्तान में नई सरकार के गठन के बाद ही पाकिस्तान के वजीर आलासा शी जिन्पिंग के मुल्क जाने की तैयारी में थे लेकिन चाह कर भी शाबाज का चीन दोरा अब तक नहीं हो पाया क्योंकि पाकिस्तान इंटरनाशनल एरलाइन्स की हालत ठीक नहीं है उसके कई विमान आस्मान में ओडने की जगा एरपोर्ट पर धूल फांक रहे हैं और जानकारी के मुताबिक शाबाज का प्लेन भी पाकिस्तान इंटरनाशनल एरलाइन्स यानि PIA का ही है अब पाकिस्तानी संसत परिसर से गायब होए जूते चपलों की ख़बर भी जान लीजिए संसत में हुई ऐसी घटना पर स्पीकर ने जाँच के आदेश दिये हैं संयोग्त सेचिव प्रशासन और सार्जेंट एट आम्स अस्तर के अधिकारियों को घटना की जाँच करने का काम सौपा गया है और CCTV फोटेज के निगरानी के माध्यम से अपराधियों की पैचान करने के प्रयास जारी है चलिए चीन से आपको खबर बता दे जहां के लिए ये बुरी खबर है क्योंकि पाकिस्तान की तरह चीन में भी अर्थवरस्था पूरी तरह से हिल चुकी है प्रापरटी बाजार से लेकर सबजी मंडिता चीन की खालत पस्त है